तो दोस्तों आइए जानते हैं कि कैसे आप लोग अपने घर के बिजली के बिल को ऑनलाइन कैसे पे कर सकते हैं। इसके लिए दोस्तों आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो सिंपली दोस्तों आपको अपने गूगल क्रोम या मोबाइल में जो भी दोस्तों आप यूज़ करते हैं उसमें लिखना है दोस्तों आपको बिजली का बिल, ठीक है। तो सिंपली आपको लिखना है बिजली का बिल, तो आप समझ गए होंगे दोस्तों। तो बिजली का बिल दोस्तों सिंपली लिखना है और उसके बाद दोस्तों आपको सर्च कर देना है। तो सिंपली लिखेंगे और यहाँ पे UPCL की जो वेबसाइट होगी इस पर क्लिक करना है, पे बिल जिस पे लिखा हुआ होगा। अब दोस्तों देख सकते हैं इसका थोड़ा लुक चेंज हो गया है। यहाँ पे दोस्तों आपको लिखना है ऊपर अपना अकाउंट नंबर, जो कि दोस्तों आपको स्लिप में, हर स्लिप में लिखा हुआ होता है आपका अकाउंट नंबर। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे कैप्चा में जो लिखा हुआ है उसको यहाँ पे फिल कर देंगे और कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे आपका अकाउंट का जो भी नेम होगा वो यहाँ पे शो करेगा। ये जो दोस्तों आपको चेक कर लेना है, अकाउंट नेम क्या आ रहा है, अकाउंट नंबर और एड्रेस, और दोस्तों आपका जो भी पे करना है वो दोस्तों यहाँ पे दोस्तों अमाउंट शो हो जाएगा, ठीक है। तो इतना दोस्तों क्लियर हो गया। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको अपनी email आईडी मेंशन कर देनी है। अब email आईडी दोस्तों इसलिए मेंशन करनी है ताकि दोस्तों जब भी आप पे करेंगे तो उसका एक नोटिफिकेशन या फिर पे का जो भी होगा वो दोस्तों आपके मेल पर पहुँच जाता है। इससे दोस्तों एक प्रूफ और भी मिल जाता है। इतना करने के बाद दोस्तों आपको अपने email आईडी को यहाँ पे पूरा फिलअप कर लेना है। तो सिंपली दोस्तों अपनी email आईडी को यहाँ पे फिलअप कर लेंगे और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे पेमेंट का मोड चुन चुनेंगे, मतलब आपको पेमेंट किस मोड से करनी है, आई I mean किस तरीके से आपको करना है। तो पहला दोस्तों है क्रेडिट, debit card और यहाँ पे जो भी चीज़ें हैं पहले वाले मोबाइल वॉलेट वगैरह है। दूसरा दोस्तों नेट बैंकिंग है और बहुत सारी चीज़ें हैं। तो दो ऑप्शन है दोस्तों, तो मैं पहला ही ऑप्शन चुनता हूँ, मैं एटीएम के थ्रू करने वाला हूँ। कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे इस तरह से आएगा। उसके बाद फिर यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे, सिंपली कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे पेमेंट का डैशबोर्ड आ जाएगा। यहाँ पे दोस्तों आपको क्रेडिट debit card पे क्लिक करना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना जो भी ATM card, I mean दोस्तों debit card उसे ही कहते हैं जो atm card होता है, ठीक है, इसमें कन्फ्यूजन मत होना। तो यहाँ पे दोस्तों आपको debit card का जो भी नंबर है वो यहाँ पे पूरा फिलअप कर देना है। उसके बाद दोस्तों जो भी उसकी डिटेल्स होती हैं वो सारी डिटेल्स आपको यहाँ पे डाल देनी है फटाफट, ठीक है। जैसे कि एक्सपायरी हो गई और उसका जो भी एक्सपायरी मंथ होता है और सीवीवी हो जाती है जो पीछे लिखा हुआ होता है, तो सीवीवी डाल देना है दोस्तों, जो पीछे लिखा हुआ होता है तीन अंकों का होता है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों कार्ड पे जो नाम होता है वो आपको लिख देना है, जो भी कार्ड पे नाम लिखा हुआ होता है वो दोस्तों यहाँ पे लिख देना है। तो दोस्तों ये सारी चीज़ डालने के बाद आपको करना है मेक पेमेंट पे क्लिक। उसके बाद दोस्तों ये कंफर्म करेगा बाद, उसके बाद यहाँ पे क्लिक कर देंगे, ठीक है। सारा कुछ चेक करने के बाद आपको यहाँ पे क्लिक करना है। ये एक बार आपसे कंफर्मेशन लेता है कि इतना चार्ज आपके बैंक से कटेगा, ठीक है। तो इतना करने के बाद आपको क्लिक कर देना है।
उसके बाद दोस्तों आपके जो भी रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर होगा, जो मोबाइल बैंक से जुड़ा होगा, उस पर दोस्तों एक ओटीपी आता है और उस ओटीपी को दोस्तों आपको यहाँ पे फिल कर देना है। तो दोस्तों आप अपने मोबाइल को चेक करिएगा, जब भी आप ऐसा करेंगे आपके मोबाइल में एक ओटीपी आता है और उस ओटीपी को दोस्तों आपको यहाँ पे फिल करना है। तो दोस्तों सिंपली अपने मोबाइल को ओपन करना है और वहाँ से जो भी ओटीपी है उसको यहाँ पे फिल करना है और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे सबमिट पे क्लिक कर देना है। इतना करने के बाद दोस्तों आपका जो पेमेंट है वो सक्सेसफुली हो गया है। आप देख सकते हैं कि ये thank you वगैरह लिख के आ जाएगा और सक्सेसफुली भी लिख के आ गया है। और जो भी चीज़ें हैं दोस्तों इसका दोस्तों प्रिंट आउट ले सकते हैं या फिर इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। और दोस्तों इस video me maine आप सभी को ये बताया है कि electricity bill को कैसे पे करते हैं। इस video में अगर दोस्तों कुछ भी मेरे से छूट गया हो या फिर कुछ भी कन्फ्यूजन वाला हो तो आप मुझे ज़रूर कमेंट करिएगा, मैं और मैं आपका कमेंट का उत्तर ज़रूर दूंगा। Thanks for watching दोस्तों, बाय बाय। फिर मिलेंगे नए video के साथ और एक नए नॉलेज के साथ।